हेलो आज के इस वीडियो में मैं आपको 9th क्लास के एक्सरसाइज 9.2 कराऊंगी फर्स्ट कॉश्यन देखे टू सर्कल्स ओफ रेडियाई 5 सेंटीमेटर एंट 3 सेंटीमेटर इंटरसेक्ट अट 2 पॉइंट डिस्टेंस बिट्विन देर सेंटर यहां पर आमें फीगर ड्रो नहीं करके दे रखिया हम फीगर दो कर लेते हैं मैंने दो सब्सक्राइब ड्रो किया हैं जो कि इंटरसेक्ट करें दो पॉइंट्स पे मैंने इस तरह की figure देखो क्यों डो किया है अगर मैं smaller circle के diameter की बात करूँ तो वो around 6 cm होगा और bigger circle की radius है 5 cm it means smaller circle जो है काफी हद तक bigger circle के अंदर लाई करेगा तो इसके जो center है smaller circle के और bigger circle के वो इस तरह से कुछ लाई करेंगे एक का center में ले लेती हूँ A तो दूसरे का मैं ले लेती हूँ B ओके अब हमें common code ड्रो करनी है जहां पर इंटरसेक्ट कर रहे हैं नहीं यह पॉइंट यहां से मुझे common code ड्रो करनी है like this और इस common code की length हम लोगों को find out करके देनी है ठीक है code का नाम मैं रख लेती हूँ CD सबसे पहले मैंने जितना काम किया है न मैं इतना ही लिखती हूँ यहां पर लिखोंगी let CD be the common code the common code of two circles having their center A and B अगर मैं अब A से C तक की line ड्रो करूँ like A से C तक की line ड्रो करूँ तो इसका distance मुझे पता है bigger circle से radius कितनी है 5 cm इसी तरह से अगर मैं B से C तक line ड्रो करूँ तो इसका distance में मुझे पता है smaller circle की radius कितनी है 3 cm और इनके centers के बीच का distance हमें दे ही रखा है यह है हमारे पास 4 cm यहां मैं लिख देती हूँ 4 cm वैसे देखो मुझे need है नहीं कि मैं नीचे भी एक triangle बनाओ और अगर बनाना चाहें न तो आप यह भी construct कर सकते हैं चलो अभी हम लोग given लिखते हैं given में हमें दे रखा है centers के बीच का distance जो है वो है 4 cm और बड़े वाले circle की radius हमें दे रखी है 5 cm AC और AD दोनों ही है 5 cm यह है रेडियाई bigger circle की ओके इसी तरह से हमारे पास BC और BD भी दे रखी है यह है 3 cm के क्योंकि यह है रेडियाई यह है smaller circle की अब ही मैं यह उपर वाले triangle में काम कर रही हूँ triangle ABC triangle में triangle की सबसे बड़ी वाली side क्या नजर आ रही है आपको 5 अगर मैं करूं 5 का square equal है triangle की और दोनों जो side है उनके square के sum के बराबर तो यह क्या होती है हमारे Pythagorean Converse Theorem If the square of one side of a triangle is equal to the sum of the square of other two side of the triangle then triangle is right angle by Pythagorean Converse Theorem triangle ABC is a right angle triangle at कौन से angle पे right angle triangle होगा figure में देखो यह B वाले point पे right angle triangle होगा न क्योंकि इसी के opposite है सबसे बड़ी वाली side तो यहां पे हम लिखेंगे angle ABC ओके similarly इसी तरह से जो नीचे वाला यह जो ट्राइंगल बन रहा है न यह भी होगा इसमें इसमें भी कहां पे होगा angle ABD अभी आपको क्या पता चल रहा है कि angle ABD और ABC दोनों ही हैं हमारे पास 90 डिगरी के यहां पे मैंने लिखा angle ABC और angle ABD को अगर मैं add करती हूँ तो हमारे पास क्या आता है क्योंकि यह भी है 90 डिगरी और यह भी है 90 डिगरी तो हमारे पास आता है 180 डिगरी तो हम क्या कह सकते हैं कि यह एक state line है therefore we can say that CBD is a state line यहां से हम कहां पे पोचते हैं कि B जो है B lies on common code CD common code CD के उपर भी lie करता है हमें find out करके देना है CD CD हम कैसे find कर सकते हैं BC में अगर add कर दे BD और हमें पता ही है BC और BD कितने हैं दोनों ही है 33 cm की 3 cm प्लस 3 cm तो यहां से हमारे पास आ जाती है CD की length 6 cm इस वाले question को मैंने easy से easy तरीके में आपको explain किया है अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसको ज्यादा से ज्यादा लाइक करना और दोस्तों के साथ शिया करना झाले ज्यादा करना